Hi friends, I am Madhu.
And I am Rajat.
So friends, welcome to today's live session. So सात बज चुके हैं एंड हमने अपना लाइव सेशन शुरू कर दिया है। तो आज के लाइव सेशन में हम अपने साइंस के चैप्टर OUR Environment के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके, सो OUR Environment आज हम कर रहे हैं एंड कल हम हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करेंगे एंड then हमारी साइंस पूरी फिनिश हो जाएगी, फिर हम मैथ स्टार्ट करेंगे।
Yes, बिल्कुल
सो we hope कि आपने ये चैप्टर बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया है and you all are ready for practicing the important questions of OUR Environment. So क्या आप सभी रेडी हैं? Please tell us in the live chat. Hi Chelsea, Priyanka, Anmol, Divyanshi, Sehrawat, Pranay, Shravan. Hi everyone, good evening everyone, happy Diwali to everyone, good evening. Yes, OUR Environment हमारे साइंस का चैप्टर नंबर 15 है एंड ये बहुत ही इजी सा छोटा सा चैप्टर है, इसमें कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत ही इजी कंसेप्ट्स हैं जो हम छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, उन्हीं के बारे में थोड़ा डिटेल में बताया है।
बिल्कुल।
It is a very easy and interesting chapter and आज इस लाइव सेशन में हम OUR Environment के ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सो we hope कि आप सभी ने ये चैप्टर अच्छे से प्रिपेयर किया हुआ है and you all are ready. Hi Kusum, hello Mohini, Nirmal, Anita, Subhashmita.
Hello Subhashmita.
Yes, okay,
और ये हमारे साइंस का लास्ट चैप्टर भी है एंड इसके बाद हमारा हेरिडिटी का चैप्टर बच जाएगा ऑफ बायो एंड then हमारे साइंस के सभी चैप्टर्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसकी सीरीज कंप्लीट हो जाएगी।
hmm,
उसके बाद हम मैथ स्टार्ट करेंगे। मैथ के दो चैप्टर हो चुके हैं, प्लेलिस्ट बनाई हुई है। उसके बाद मैथ के हम सारे चैप्टर खत्म करेंगे, उसके बाद हम फिर एसएसटी स्टार्ट कर देंगे। तो सारे सब्जेक्ट के सारे चैप्टर्स हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम स्टार्ट मतलब डिस्कस कर रहे हैं। और वो जो क्वेश्चन हम ले रहे हैं वो क्वेश्चन हम उस बेसिस पे ले रहे हैं कि हमारे Board Exams में, हमारे sample paper में किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। The type of question, जैसे कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन इस बार कितने इंपॉर्टेंट है, केस बेस्ड क्वेश्चन हो गए, वन मार्कर है, टू मार्कर क्वेश्चन है, थ्री मार्कर क्वेश्चन है, four marker as well as five marker question. Okay, अब फ्रेंड्स देखो, यही यहाँ पर पूरा हमारा OUR Environment में जैसा हमारा पैटर्न रहता है, सबसे टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे। पहले दस क्वेश्चन आपके एमसीक्यूज होंगे, then तीन क्वेश्चन आपके टू मार्कर होंगे, चार क्वेश्चन फिर आपके तीन मार्कर होंगे, then दो क्वेश्चन आपके पांच मार्क्स के होने वाले हैं। लास्ट का जो हमारा ट्वेंटियथ क्वेश्चन होगा that will be a case based question.
yes, OUR Environment का लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड है, फुल एक्सप्लेनेशन का वीडियो हमने पूरा अच्छे से अपलोड किया हुआ है जिसमें पूरे चैप्टर को मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। आज इस लाइव सेशन में हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो देखो, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, इसलिए 20 क्वेश्चंस में से 10 एमसीक्यूज हैं एंड अगले जो 10 क्वेश्चन होंगे वो सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, so that you can practice all the types of question which will come in your board exams. And friends, इस लाइव सेशन को अपने सभी फ्रेंड्स एंड क्लासमेट्स के साथ जरूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स हमारे साथ इस लाइव सेशन में ज्वाइन होए ज्वाइन हो पाएँ एंड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। So please keep on sharing this live session.
Yes, यहाँ पे प्रणय ने कल भी पूछा था, आज भी यहाँ पे प्लीज रिप्लाई इस question of electricity done. बिल्कुल, इलेक्ट्रिसिटी के जो टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, न्यूमेरिकल्स हैं, वो हमने ऑलरेडी प्रैक्टिस करवा दी हैं। एक बार चैनल के जो प्लेलिस्ट सेक्शन है वहाँ पे जाओ, आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी science most important questions for class tenth, उसमें आपको सारे चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे और वहीं पर आपको इलेक्ट्रिसिटी का भी वीडियो मिल जाएगा। Okay, hello Chimi, let's start. Yes, start करते हैं with the first question.
Okay, so are you all ready for starting the important questions of our environment? क्या आप सभी रेडी हैं? If you all are ready, then please give us a thumbs up in the live chat so that we can begin with the questions. Hi everyone, good evening. I am in class 11th, Rajat is in class 10th. Thank you so much. Okay, so most of the friends ready हैं. रजत, आपका कितना साइंस का सिलेबस हो गया?
साइंस का सिलेबस कंप्लीट हो चुका है हमारे स्कूल में। लास्ट चैप्टर था our environment and heredity and evolution, already मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। तो साइंस का सिलेबस कंप्लीट हो गया है। अब बस मैथ्स का बचा है, स्टैटिस्टिक्स मैं कर रहा हूँ, देन बस प्रोबेबिलिटी बच जाएगा and then the syllabus of maths and science will be completed. और एसएसटी के भी कुछ चैप्टर्स बचे हैं, जैसे कि हमारा ज्योग्राफी में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, लाइफ लाइन वाला चैप्टर बचा है। ओके, सो सब चैप्टर्स करेंगे। आपका भी इतना ही सिलेबस हुआ होगा सबका, एट्टी परसेंट या एट्टी से नाइन्टी परसेंट सिलेबस सभी स्कूल्स में कवर हो चुका है अभी तक। यस, स्टार्ट करते हैं।
Okay, so we should start. So here is the first question on your screen. Some waste products are listed below. तो ये कुछ waste products को यहाँ पर list कर दिया है. Which group of waste materials can be classified as non-biodegradable? तो इनमें से कौन सा कौन से waste material है जो कि non-biodegradable है, उनको आप classify कर सकते हो as non-biodegradable. तो सही ऑप्शन का यहाँ पर देखते हैं कौन आंसर कर, कौन आंसर करता है इस क्वेश्चन का। तो सबसे पहले इसका आंसर किया है चिमी उवू ने, कॉन्ग्रेचुलेशंस। एंड देन सभी फ्रेंड्स इसका आंसर कर रहे हैं, Ankit, Sajjad, replace game, replica gamer, Riya, Samaira, Neha, Tamanna, Mohini, Sonia, Sanjana. Yes, तो सभी फ्रेंड्स इसका बहुत सही आंसर कर रहे हैं एंड इससे हमें पता चलता है कि आपने ये चैप्टर बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया हुआ है। That's great. एंड इसका आंसर है option number B, polythene bags and plastic toys. तो देखो ये सारे जो वेस्ट मटेरियल्स हैं इनमें से नॉन बायोडिग्रेडेबल कौन सा है? Grass cutting, obviously grass cutting तो नॉन बायोडिग्रेडेबल नहीं हो सकता, so this is wrong. Polythene bag, yes, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है because it does not decomposes that quickly, ठीक है, तो ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है।
बिल्कुल,
प्लास्टिक टॉयज भी ऑब्वियसली प्लास्टिक के बने होते हैं, तो ये भी नॉन बायोडिग्रेडेबल हो गया।
यस,
यूज टी बैग्स, देखो टी बैग्स प्लास्टिक के नहीं बने होते, they are made of paper, ठीक है, तो ये नॉन बायोडिग्रेडेबल नहीं है।
बिल्कुल,
ओल्ड क्लोथ्स, क्लोथ्स भी नॉन बायोडिग्रेडेबल में नहीं आते। And paper straw also, paper straw नाम से ही पता चल रहा है वो पेपर के बने हैं। ओके, सो इनमें से नॉन बायोडिग्रेडेबल है polythene bags and plastic toys, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है।
And most of the friends, सभी फ्रेंड्स ने इसका सही आंसर सही आंसर किया है। We are very happy to see the correct response. आप सभी ने ये चैप्टर अच्छे से प्रिपेयर किया है, that's why you all are answering the question correctly. तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन। अभी तो और हम क्वेश्चंस करेंगे तो क्वेश्चन का जो लेवल है वो बढ़ता जाएगा, otherwise this is a very easy chapter. Now let's move on to the next question.
Okay so friends अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Question number two is on your screen. Question है आपका, which statement shows interaction of an abiotic component with an biotic component. Abiotic यानी कि नॉन लिविंग, बायोटिक यानी कि लिविंग कंपोनेंट। जैसे कि लिविंग में humans, animals, plants, these are living component. Abiotic में बहुत सारे एग्जाम्पल इसके, जैसे कि सॉइल, एटमॉस्फेयर, एयर हो गया, these all are abiotic component in an ecosystem. देखो आपको चार ऑप्शन है, चार सिचुएशन आपको दी गई है, आपको बताने इनमें से कौन सी सिचुएशन में एक एबायोटिक कंपोनेंट और एक बायोटिक कंपोनेंट का इंटरेक्शन देखने को मिल रहा है। ऑप्शंस को रीड करते हैं। A grasshopper feeding on a leaf. Grasshopper क्या है? लिविंग है, यानी कि ये एक बायोटिक कंपोनेंट है। लीफ भी क्या है? Leaf is also a biotic component. Second option देखते हैं, rain water running down into the lake. So ये रेन वाटर यानी कि वाटर क्या है? एक एबायोटिक कंपोनेंट है। दोनों ही, रेन वाटर भी और लेक भी। लेक में क्या होता है? पानी ही होता है। So both of these are abiotic. लेकिन हमें क्या चाहिए? जिसमें बायोटिक भी हो और एक एबायोटिक कंपोनेंट हो। सी ऑप्शन देखते हैं, an earthworm making a burrow in the soil. Earthworm क्या है? बायोटिक कंपोनेंट है, यानी कि लिविंग है। सॉइल क्या है? सॉइल एक एबायोटिक कंपोनेंट। तो हमें अपना आंसर मिल गया है ऑप्शन नंबर सी। चैट में सभी फ्रेंड्स सही आंसर कर रहे हैं। श्रद्धा, पूर्वा, राजीव, अमित, मनोज, रेप्लिका गेमर्स, खुशबू, रिया, दिव्यांशी, गरिमा, सब सही, बिल्कुल correct answer option number C. Earthworm क्या है? बायोटिक कंपोनेंट है, लिविंग है, एंड आपका जो सॉइल है that is an abiotic component, ठीक है, जो कि हमें अपने इकोसिस्टम में देखने को मिलता है। सबसे पहले किसने आंसर किया वो देखते हैं। ओके, पिछले वाले का क्या आंसर किया था? पिछले वाले option, option B.
Option B.
Okay, so यहाँ पे भी कंफ्यूजन हो रहा है कौन सा। तो प्रियंका ने आंसर किया है, then Pranay ने आंसर किया है, अरमान ने आंसर किया है, साजिद ने आंसर किया है, बहुत बढ़िया। सो, सभी सही आंसर करें and this is the answer option number C. Clear हो गया। Now let's move on.
Yes, तो इसका करेक्ट आंसर है option number C and most of the friends ने इसका सही आंसर किया है। Now let's move on to the next question. Next question है which of the two sets belong to the same trophic level. तो इनमें से कौन से वो दो ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि सेम ट्रॉफिक लेवल में हैं? तो आपको यहाँ पर सही ऑप्शन सिलेक्ट करना है। देखते हैं कौन इसका सबसे पहले आंसर करता है। Let's see. Okay, तो सबसे पहले इसका आंसर किया है अगेन चिमी उवू ने। इसका आंसर है option number D which is frog and lizard. Frog and lizard, ये दोनों जो दो, ये दोनों जो ऑर्गेनिजम्स हैं ये सेम ट्रॉफिक लेवल, ये दोनों क्या है? सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं। That's why इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एंड सभी फ्रेंड्स इसका सही आंसर कर रहे हैं।
अरमान ने आंसर कर दिया है, प्रणय ने आंसर किया है, बीकी, रिया, पूर्वा, yes, Srishti, Sanjana, Ankit, Hema, hi everyone.
Yes.
सभी फ्रेंड्स इसका सही आंसर कर रहे हैं। So option number D is the correct answer, frog and lizard, because ये दोनों जो ऑर्गेनिज्म है ये दोनों क्या है, सेकेंडरी कंज्यूमर है, ये एक ही ट्रॉफिक लेवल में आते हैं, ठीक है। बाकी ये जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं ये अलग अलग ट्रॉफिक लेवल के, जैसे आप देख सकते हो रैबिट तो आता है प्राइमरी कंज्यूमर में एंड टाइगर आता है टर्शरी कंज्यूमर में, तो ये अलग ट्रॉफिक लेवल हो गया। ऐसे ही वल्चर एंड रैट ये भी अलग अलग ट्रॉफिक लेवल में आते हैं। वल्चर है टर्शरी कंज्यूमर एंड रैट क्या है, रैट is secondary consumer, ठीक है। सो that's why ये भी अलग ट्रॉफिक लेवल है। Grasshopper and hawk, grasshopper आता है प्राइमरी कंज्यूमर में, हॉक आता है टर्शरी कंज्यूमर में, तो ये भी डिफरेंट हो गया, इसलिए इसका आंसर है option number D, frog and lizard. Okay, yes, तो इसका आंसर है option number D and most of the friends ने इसका सही आंसर किया है। आप सभी ने ये चैप्टर अच्छे से प्रिपेयर किया है, that's why you all are answer it, uh, answering it correctly. Now let's move on to the next question which is question number 4.
Okay so friends, अब क्वेश्चन नंबर फोर डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है आपकी स्क्रीन पे। In a given food chain if the amount of energy at the fourth trophic level is six kilo joules, what will be the energy available at the producer level? हम जानते हैं कि प्रोड्यूसर लेवल पे सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है और जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल इंक्रीज होता है, फोर्थ थर्ड ट्रॉफिक लेवल, वहाँ पे एनर्जी डिक्रीज होती जाती है। चैट में आंसर आने शुरू हो चुके हैं। Let's see किसने सबसे पहले आंसर किया है। चीमी ने सबसे पहले आंसर किया है, then unique ने आंसर किया है, उसके बाद then Sajid ने आंसर किया है इसका, चेलशी, गरिमा, मनोज, सभी सही आंसर कर रहे हैं। सबसे पहले आंसर किया है चीमी ने। Okay, option number A is the correct answer which is six thousand kilo joule. So देखो यहाँ पे क्या पूछा था क्वेश्चन में, energy available at the producer level. Producer यानी कि सबसे जो नीचे जो स्टैंडर्ड लेवल है, जैसे जिसमें प्लांट्स आते हैं, सो वो उसमें एनर्जी आपसे पूछी गई है। अब सबसे जो फोर्थ ट्रॉपिक लेवल है उसमें आपको एनर्जी बताई गई है सिक्स किलो जूल्स। तो आप नीचे आओगे क्योंकि टेन परसेंट होता है ना, टेन परसेंट रूल हमें पता है, तो अगर सिक्स सिक्स अगर टेन परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, इट विल बी सिक्सटी। तो थर्ड पे कितना है, सिक्सटी किलो जूल्स है। अब सेकंड पे आ जाओ, अगर दस परसेंट सिक्सटी किलो जूल्स है तो सौ परसेंट कितना होगा, it will be six hundred kilo joules. तो यहाँ पे सेकंड पे कितना है, सिक्स हंड्रेड किलो जूल्स। अब आ जाओ बिल्कुल नीचे जो हमारा प्राइमरी लेवल है, प्राइमरी ट्रॉफिक लेवल है, उसमें क्या होगा, सिक्स हंड्रेड। अगर दस परसेंट है तो सौ परसेंट कितना होगा, it will be six thousand kilo joules. तो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। सिंपल, बिल्कुल चीमी ने आंसर किया सही, बहुत बढ़िया। एंड सृष्टि, सभी सही आंसर कर रहे हैं। Option number A is the correct answer, confuse मत होना। हम जानते हैं कि जो सबसे जितना जितना आप ऊपर जाते जाओगे ट्रॉफिक लेवल में उतनी ही ज़्यादा जो आपको एनर्जी है वो लेस होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी। स्टैंडर्ड लेवल यानी कि जो आपका प्राइमरी जो प्रोड्यूसर लेवल, लेवल है जिसमें प्लांट्स आ जाते हैं, वहाँ पे सबसे ज़्यादा एनर्जी अवेलेबल होती है। ठीक है, आंसर इसीलिए इसका क्या है, सिक्स थाउजेंड किलो जूल्स है। ओके, कहाँ पे सिक्स किलो जूल्स है, यहाँ पे सिक्स थाउजेंड किलो जूल्स है, क्योंकि एनर्जी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई जैसे जैसे आप प्राइमरी लेवल पे आए, जो आपका सबसे जहाँ पे प्रोड्यूसर लेवल है, जो प्रोड्यूसर ट्रॉफिक लेवल है। ओके क्लियर, यस।
अब फ्रेंड्स बढ़ते हैं to the next question.
Yes. So here's the next question on your screen. Question number 5. Accumulation of non-biodegradable pesticides in the food chain in increasing amount at each higher trophic level is known as. तो जो accumulation होता है non-biodegradable waste का हर एक trophic level में, तो उसको क्या बोला जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है biomagnification, option number C. And सबसे पहले इसका आंसर किया है अनमोल ने। यस, अनमोल ने सबसे पहले इसका आंसर किया। Then Pranay, Chimi, Shraddha, Armaan, Ankit, Rohit, Manoj, Mohini, Garvit, Samaira.
yes, बहुत बढ़िया।
यस, सभी फ्रेंड्स इसका आंसर कर रहे हैं। कंग्रेचुलेशंस एवरीवन, आप सभी ने ये चैप्टर बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया हुआ है। सो, इसका आंसर है बायोमैग्निफिकेशन। तो बायोमैग्निफिकेशन क्या होता है? Accumulation of non biodegradable waste in the food chain in different different trophic level. हम जानते हैं कि जैसे जैसे जो ट्रॉफिक लेवल है वो हायर होते जाते हैं तो जो एक्यूमुलेशन है बायोडिग्रेड नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट का वो बढ़ता जाता है एंड इसी को बोला जाता है बायोमैग्निफिकेशन। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके चैप्टर का, सो दैट्स वाई इस पर बेस्ड ये क्वेश्चन आ गया।
अब जैसे मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ बायोमैग्निफिकेशन होता क्या है, थोड़ा एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं।
ओके, हाँ।
मान लो कि एक छोटा, छोटी फिश है, उस छोटी फिश में 10 ग्राम कोई केमिकल है, मान लो कि डीडीटी एक केमिकल होता है वो उसके अंदर है, ठीक है, 10 ग्राम है। अब मान लो एक बड़ी फिश है, वो क्या, वो, वो 10 फिश खाती है, जो छोटी फिश है ऐसी 10 छोटी फिश वो खाती है। एक फिश में कितना है, 10 ग्राम है, तो 10 फिश में कितना होगा, 100 ग्राम होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, जो अमाउंट है, जो एक्यूमुलेशन है वो इंक्रीज होता जाएगा। अब वो बड़ी फिश है, उसको कोई और बड़ी फिश खाएगी तो उसमें और ज्यादा जो केमिकल का एक्यूमुलेशन है वो इंक्रीज होगा,
And finally and finally humans भी क्या करते हैं, हम भी फिश खाते हैं, ह्यूमंस ऑल्सो ईट फिश। तो जो फिश में जो, अ, केमिकल्स थे, जो हार्मफुल केमिकल्स थे, वो फिश खाने पर हमारी बॉडी में भी आ गए। ओके, सो ऐसे ट्रॉफिक लेवल जैसे जैसे हायर होता जाता है तो ये जो एक्यूमुलेशन है नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट का वो भी इंक्रीज हो रहा है एंड इसी को बोला जाता है biomagnification.
वो इंक्रीज होता जाता है।
Very very important and सभी फ्रेंड्स ने इसका आंसर कर दिया है। Okay, very good. Now let's move on to the next question which is question number 6।
Okay, so question number 6 देखते हैं। Question number 6 on your screen देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर करेगा। Excessive exposure of humans to UV rays results in, first है damage to hum-, immune system, second है डैमेज टू लंग्स, थर्ड है स्किन कैंसर, फोर्थ है पेप्टिक अल्सर्स। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए हैं। यूवी रेज की वजह से ह्यूमन का जब ओवर एक्सपोजर होता है यूवी रेज से तो उसका क्या इफेक्ट देखने को मिलता है। एंड इसका करेक्ट आंसर होगा, एक तो है आपका damage to immune system, lungs गलत है, लंग्स पे कोई इफेक्ट नहीं होता यूवी रेज का। थर्ड है स्किन कैंसर, बिल्कुल स्किन कैंसर हो जाता है क्योंकि यूवी रेज आपकी डायरेक्ट बॉडी पे तो आती है, जो आपकी स्किन है उसको इफेक्ट करती है, स्किन कैंसर हो सकता है, ठीक है। पेप्टिक अल्सर्स बिल्कुल भी नहीं, ये आपके स्टमक में होता है, जब एक्सेसिव एसिड कंटेंट आप कंज्यूम करते हो तो तब ये पेप्टिक अल्सर्स हो जाते हैं, यानी कि आपकी जो स्टमक की लाइनिंग होती है उस पर छाले पड़ जाते हैं बेसिकली। तो ये इसका कोई इफेक्ट नहीं है यूवी रेस का। तो, तो यहाँ पे आंसर होगा फर्स्ट एंड थर्ड, एंड ये कहाँ पे first and third, option number C is the correct answer. Chat में सभी सी ऑप्शन कह रहे हैं, गर्वित, रिया एंड किरण, सृष्टि, राधा कृष्णन, मिथिलेश, सभी सही आंसर कर रहे हैं, श्रद्धा, चिमी, बहुत बढ़िया।
Are you hungry? बिल्कुल। तो यहाँ पे इसका correct answer option number C, first and third. These are the effects of UV rays on the human body. क्या इफेक्ट्स हैं? अगर लॉन्ग क्वेश्चन पे आते हैं तो ये इफेक्ट्स आपको थोड़ा और इन डिटेल एक्सप्लेन करना होगा। क्या है? First, damage to immune system, जो हमारा ह्यूमन इम्यून सिस्टम होता है उसका इफेक्ट होता है जब यूवी रेस का एक्सपोजर होता है हमारी ह्यूमन बॉडी पे। थर्ड है आपका स्किन कैंसर। ये तो लॉजिकल भी है क्योंकि स्किन कैंसर, क्योंकि स्किन पे आप अगर यूवी रेस पड़ेंगी तो आपको स्किन कैंसर हो सकता है। स्किन कैंसर बेसिकली एक टाइप ऑफ कैंसर ही है। ओके, यस, सभी को छोटी दिवाली, हैप्पी छोटी दिवाली, एंड कल दिवाली है, बिल्कुल। ओके, क्लियर हो गया, C is the correct answer. Let's move on.
Okay, so now let's move on to the next question. So next question is question number 7. The percentage of solar radiation absorbed by all the green plants for the process of photosynthesis is about. तो हम जानते हैं कि ग्रीन प्लांट्स क्या करते हैं, सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं फॉर फोटोसिंथेसिस। तो कितनी ग्रीन लाइट, कितनी परसेंटेज ऑफ सोलर रेडिएशन को वो, ग्रीन लाइट नहीं सनलाइट, तो कितनी percentage of solar, solar radiation को वो एब्जॉर्ब करते हैं ये हमें बताना है। सो, इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है option number A which is 1%। So सिर्फ 1% ऑफ सोलर रेडिएशन ही जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो एब्जॉर्ब कर पाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसका आंसर होगा option number A. Yes, option number A is the correct answer. Sajad ने आंसर कर दिया है, रिया, अंकित, गरिमा, सोनिया, मोहिनी, यस, चेलशी, रितिशा, सभी फ्रेंड्स इसका सही आंसर कर रहे हैं, Divyanshi, Sanvi. Yes, option number A is the correct answer, 1%। तो जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो फोटोसिंथेसिस के लिए सनलाइट को, सोलर रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करते हैं, विच इज ओनली 1%। कितनी सोलर रेडिएशन? सिर्फ 1% ही एब्जॉर्ब करते हैं।
जबकि बाकी में 10% होता है, लेकिन बस इस केस में 1% होता है,
हाँ, जो एनर्जी का फ्लो होता है वो 10% होता है, that is completely different. यहाँ पर बात हो रही है कितनी सोलर रेडिएशंस को एब्जॉर्ब किया जाता है, तो वो 1%।
that is 1%, बिल्कुल
हाँ, तो ये कंफ्यूज नहीं होना है। Now let's move on to the next question.
Clear हो गया। And this was a special case. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट।
कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमसे पूछ सकते हैं।
बिल्कुल, अगर आपका कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड, कोई डाउट है, चैट में पूछ सकते हैं, we will clear it to you. Now let's move on. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 8, the manufacturing of chlorofluorocarbons यानी कि CFC free refrigerator is mandatory throughout the world. How does this help prevent ozone depletion? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स क्या करते हैं, ये जो गैस होती है ये हमारी ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, यानी कि जो आपके ओजोन के मॉलिक्यूल्स होते हैं, ओ थ्री होते हैं, ये सी एफ सी उनके साथ रिएक्ट करके उसे एक टाइप से कह सकते हो डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिस वजह से हमारी ओजोन लेयर डिप्लीट होनी चालू हो जाती है। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसीलिए यहाँ पे गवर्नमेंट, काफ़ी कंट्रीज की गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है कि हम सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन फ्री रेफ्रिजरेटर या फिर जो दूसरे डिवाइसेज है, एसीज में क्लोरोफ्लोरोकार्बन रिलीज होता है, ऐसे हम ऐसी इलेक्ट्रिकल डिवाइस बनाएंगे जिसमें से सीएफसी रिलीज ना होता हो, ताकि हमारी जो ओजोन लेयर है वो डिस्ट्रॉय ना हो। तो अब ऑप्शंस पढ़ते हैं। This will help convert oxygen molecule into ozone, बिल्कुल गलत है, ये तो ओजोन का फॉर्मेशन के बारे में बताया गया। बी ऑप्शन है this will help convert the CFC into ozone molecule, बिल्कुल गलत। This will reduce the production of CFC from oxygen molecules, ये भी गलत है। डी ऑप्शन देखते हैं, this will reduce the release of CFC that reacts with the ozone molecule, ये आपका सही है। ऑप्शन नंबर डी क्या था इसमें कि जब सीएफसी फ्री रेफ्रिजरेटर आप बनाओगे तो सीएफसी रिलीज नहीं होगा। अगर सीएफसी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये गैस रिलीज नहीं होगी तो ये ओजोन लेयर के मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्ट नहीं करेगी, और अगर रिएक्शन नहीं होगा तो हमारी ओजोन लेयर भी डिप्लीट नहीं होगी, ओजोन लेयर डिस्ट्रॉय नहीं होगी। Option number D is the correct answer. Pranay ने इसका सबसे पहले आंसर किया। चेल्सी, डी एक्स, मोहिनी, सात्विक, अंकित सभी सही आंसर कर रहे हैं। ओके, क्लियर हो गया, इसका correct answer option number D. अभी आगे हम रिएक्शन भी डिस्कस करेंगे कि जब क्लोरोफ्लोरोकार्बन का रिएक्शन ओजोन के साथ होता है तो क्या होता है और ओजोन कैसे फॉर्म होती है, ये सब हम आगे लॉन्ग क्वेश्चन आंसर में डिस्कस भी करने वाले हैं। ओके, क्लियर हो गया? Yes
Yes, now let's move on to the next question, which is question number 9. तो question number 9 is which of the statement is incorrect? तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो कि इनकरेक्ट है? ठीक है, all green plants and blue green algae are producers. Green plants get their food from organic compounds. Producers prepare their own food from inorganic compounds. Plants convert solar energy into chemical energy. तो कौन सा इसमें से ऑप्शन है, कौन सी स्टेटमेंट है जो कि गलत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। एंड सबसे पहले इसका आंसर किया है, let's see, सबसे पहले इसका आंसर किया है, हम्म,
कंफ्यूजन हो रहा है क्योंकि पिछले क्वेश्चन के।
हाँ, सोनिया ने सबसे पहले इसका आंसर किया है option number B.
ओके
Then cricket gamer, then Armaan ने आंसर कर दिया है, Shraddha, Chelsea, Vinod, yes, Sajjad, Shivam, Shanvi, yes.
Armaan, yes,
तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर बी, because हम जानते हैं बाकी की ये जो सारी स्टेटमेंट्स हैं वो सही हैं। सारे ग्रीन प्लांट्स एंड जो ब्लू ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं ये प्रोड्यूसर्स होते हैं, फूड को प्रोड्यूस करते हैं, they are autotrophs, तो ये तो बिल्कुल सही है। Then green plants get their food from organic compounds, ये गलत है। जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं उनको अपना फूड मिलता है इनऑर्गेनिक कंपाउंड से, ऑर्गेनिक नहीं, ठीक है।
डेड एंड क्लीन मैटर होता है जो,
Producers prepare their own food from inorganic compounds, ये भी सही है। जो प्रोड्यूसर्स मतलब जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो अपने फूड को खुद प्रोड्यूस करते हैं फ्रॉम the inorganic compounds, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Then plants convert solar energy into chemical energy, ये भी सही है। प्लांट्स क्या लेते हैं, सनलाइट लेते हैं एंड then उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। Okay, so all the other statements are wrong, uh, all the other statements are correct except the option number B which is green plants get their food from organic compounds.
बिल्कुल option number B,
तो ये गलत है, इसलिए option number B is the correct answer and सभी फ्रेंड्स ने इसका सही आंसर किया है।
यस,
यस, तो ये हमारा नाइन्थ क्वेश्चन था। तो टेंथ क्वेश्चन के बाद हमारे एमसीक्यूज हो जाएंगे, फिर अगले जो दस क्वेश्चंस होंगे वो हम करेंगे subjective type question.
subjective,
Okay, देखो हम मेंटी इसलिए नहीं करवा रहे because mentee में सिर्फ होते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एंड आप जानते हैं कि आपके Board Exams में ऑब्जेक्टिव भी आएंगे, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी आएंगे, तो दोनों क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होनी चाहिए। इसीलिए हमने ये dpp सीरीज, ये रिवीजन सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें हम दोनों टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। ओके, because सिर्फ ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में नहीं आएंगे एंड मेंटी में सिर्फ ऑब्जेक्टिव ही हो पाते हैं, इसलिए हमने मेंटी को, अ, अ, बंद करके हमने ये dpp सीरीज स्टार्ट करी है so that we can practice both types of question. ठीक है, ये भी एक टाइप का मेंटी ही है, बस इसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चंस और हैं एंड आपको क्वेश्चन के आंसर करने, so you can answer in the live chat, हम आपके आंसर्स देख ही रहे हैं। Okay, so it's better than Menti.
Yes, अब friends Okay, so next question देखते हैं।
Now let's move on to the next question.
This was question number 9। अब हमारा लास्ट एमसीक्यू है, what is the order of the waste management hierarchy from most to least favoured. तो देखो जो भी वेस्ट होता है उसे डिस्पोज करना चाहिए। डिस्पोज यानी कि देखो हर एक वेस्ट को डिस्पोज करने का जो तरीका होता है वो अलग-अलग होता है। जैसे कि केमिकल मेथड्स होते हैं, काफ़ी बायोलॉजिकल मेथड्स होते हैं, इंडस्ट्री में उन्हें ट्रीट करे, किया जाता है, क्योंकि जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं वो हमारे इन्वायरमेंट के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं, इसलिए उन्हें हमें डिस्पोज करना चाहिए। अब यहाँ पे वे-, वेस्ट जो डिस्पोजल सिस्टम है उसकी पूरी हायरार्की है। सबसे हमें पहले क्या बताएं जो सबसे ज़्यादा फेवरेबल है फ्रॉम द लीस्ट फेवरेबल। तो देखो from most to least favourable ये हमें बताना है। चैट में आंसर आने शुरू हो चुके हैं। सबसे पहले रीड करते हैं option prevention, recycle, reuse, disposal. देखो सबसे पहले आपको बता देता हूँ क्या यहाँ पे हायरार्की है। सबसे पहले क्या करना चाहिए, प्रिवेंशन करना चाहिए। प्रिवेंशन यानी कि आपको वेस्ट फॉर्म होने से ही बचना चाहिए, उसे प्रिवेंट करना चाहिए कि ज़्यादा वेस्ट ना फॉर्म हो, क्योंकि अगर वेस्ट फॉर्म नहीं होगा तो उसका डिस्पोजल नहीं करना पड़ेगा, which will not affect our environment. तो सबसे पहला तो प्रिवेंशन होगा। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगा रीयूज। रीयूज यानी कि अगर मान लो वेस्ट है तो हमें ये ट्राई करना चाहिए कि हम उसे रीयूज़ कर सकते हैं, उसकी अभी भी ऐसी कंडीशन है, अगर ऐसा कोई है कि उसका वो रीयूज़ किया जा सकता है तो हमें उसका रीयूज़ करना चाहिए। अगर ये भी नहीं हो रहा है उसके बाद आप रिसाइकल करो उसे। रिसाइकल के लिए जैसे कि इंडस्ट्रीज़ में जैसे जो, आ, जैसे होता है ना, काफ़ी, काफ़ी जो सामान होते हैं, जो मटीरियल्स होते हैं, उन्हें रिसाइकल कर दिया जाता है, उन्हें वापस इंडस्ट्री में भेज दिया जाता है। जैसे कि बुक्स होती है ना, हमारी नोटबुक्स होती है, उन्हें रिसाइकल किया जाता है, रिसाइकल नोटबुक्स आती हैं, तो इंडस्ट्री में भेज के उन्हें रिसाइकल कर देना चाहिए। अगर ये भी पॉसिबल नहीं है तो आप क्या करो, इसको डिस्पोज कर दो। डिस्पोजल यानी कि हर एक जो मटेरियल होता है उसका डिस्पोजल का सिस्टम अलग-अलग होता है। केमिकल मेथड्स होते हैं, बायोलॉजिकल मेथड्स होते हैं और इन इंडस्ट्री में ट्रीट किया जाता है ताकि वापस उन्हें हम यूज़ कर सकें। तो ये आपका डी ऑप्शन रहेगा करेक्ट आंसर। सभी फ्रेंड्स चैट में आंसर भी कर रहे हैं। डिस्पोजल क्या है, सबसे लीस्ट फेवरेबल है। क्या क्वेश्चन में पूछा था, मोस्ट टू लीस्ट फेवरेबल। सबसे ज्यादा फेवरेबल क्या है, प्रिवेंशन करो। भाई प्रिवेंशन ही कर दोगे तो आपको ये सब करना ही नहीं पड़ेगा। लीस्ट फेवरेबल है उसे डिस्पोज कर दो, यानी कि डिस्पोजल उसका कर दो जो आपका वेस्ट है। ठीक है, यस, सबसे पहले आंसर किया है द कुर ने, ठाकुर ने आंसर किया है, बहुत बढ़िया, सभी सही आंसर कर रहे हैं। Option number D is the correct answer.
ओके दिव्यांशी, इसके ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो बना देंगे अगर आपको इसमें कंफ्यूजन है। काफ़ी फ्रेंड्स को कंफ्यूजन रहता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट कैसे पहचाने गिवन केमिकल रिएक्शन में। So we will make a separate video on that. Okay, clear हो गया ये question?
Yes. So friends, हमारे टोटल टेन क्वेश्चंस हो चुके हैं, हमने सारे एमसीक्यू सॉल्व कर लिए। अब अगले जो दस क्वेश्चन होंगे वो होंगे subjective type question. Okay, so subjective question start करने से पहले हम दो तीन मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, जिसमें हम आप सभी के क्वेश्चंस को आंसर कर देंगे।
बिल्कुल।
कोई भी डाउट है, कोई भी सजेशन आप हमसे देना चाहें, कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो अभी आप हमसे लाइव चैट में पूछ सकते हैं। Okay, and then after two और three minutes we will begin with the next question. Yes, subjective questions आपके एग्जाम में आएंगे, that's why we have included them also. Areas related to circle का भी हम लाइव सेशन करेंगे, जिसमें हम उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को स्टार्ट करेंगे। देखो आज हम कर रहे हैं साइंस का चैप्टर फिफ्टीन, कल हम करेंगे हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो फिर हमारी साइंस खत्म हो जाएगी एंड then हम एंड then हम मैथ्स स्टार्ट करेंगे। ठीक है, फिर हम मैथ्स मैथ्स के पहले दो चैप्टर के तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो अपलोडेड हैं, तो हम चैप्टर नंबर थ्री से स्टार्ट करेंगे।
मैथ्स के पहले दो चैप्टर हो चुके हैं।
ठीक है, फिर मैथ्स खत्म होने के बाद हम एसएसटी करेंगे, then English. ठीक है, तो जब तक आपके एग्जाम्स होंगे तब तक हम ये लाइव सेशन डेली करा करेंगे सात बजे शाम को, जिसमें हम हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। तो इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से आपकी चैप्टर की रिवीजन हो जाएगी, because हमने हर एक टॉपिक में से क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी सिलेक्ट किए हैं, तो आपकी रिवीजन हो जाएगी and you will practice the important questions also.
बिल्कुल।
तो ये पूरा एग्जाम तक हम ये अपनी लाइव सेशन की सीरीज चलाएंगे, जिसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। ओके, एंड uh, अभी हमारी साइंस खत्म हो जाएगी, then maths and then SST.
Okay, अब यहाँ पे सात्विक पूछ रहे हैं what is ten percent law. So ten पर यस
तो अगला जो क्वेश्चन है वो टेन परसेंट लॉ पर ही है। अगला जो हमारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन है that is based on ten percent law, so we are not going to tell you now.
Okay, but have Oswal. Okay दी आप इंग्लिश और हिंदी, बिल्कुल।
English Hindi हम दोनों पढ़ाते हैं, दोनों लैंग्वेजेस में पढ़ाते हैं, आई मीन टू से। मैथ्स का हम कराएंगे chapter number thirteen, pair of linear equation in two variable. आज हम कर रहे हैं OUR Environment, कल, कल हम करेंगे साइंस का heredity and evolution, and then परसों हम करेंगे मैथ्स का chapter three, pair of linear equation in two variable, because chapter one and two हमारे ऑलरेडी हो रखे हैं। साइंस होने के बाद हम मैथ्स स्टार्ट कराएंगे, then SST, because science maths पर हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, that's why.
Okay, मोहिनी पूछ रही है नोट्स, तो नोट्स हम देते हैं डिस्क्रिप्शन।
क्लोर नोट्स देखो, जो भी फुल एक्सप्लेनेशन का वीडियो होता है उसकी डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स का लिंक गिवन होता है, जिसमें जो भी हमने स्लाइड्स बनाई होती हैं चैप्टर की वो सारे वो आपको मिल जाती है उनका PDF. So those are the notes which we make by our self, so वो आप उनको एक्सेस कर सकते हैं by clicking on the link given in the description.
ओके, यहाँ पे संस्कृति पूछ रही है रजत तुम्हारा एसएसटी में कितना सिलेबस कवर हो गया? सो एसएसटी में देखो मेरे ज्योग्राफी के अभी मैं जो लास्ट सेकंड लास्ट चैप्टर है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री वो कवर कर रहा हूँ। वैसे मेरा हो रखा है लेकिन बस एक टाइप से वापस उसे रिवाइज कर रहा हूँ। उसके बाद लाइफ लाइन वाला बच जाएगा एंड हिस्ट्री का मेरा लास्ट चैप्टर बचा है। सो आप कह सकते हो तीन चैप्टर मेरे बचे हैं एसएसटी में। इको सिविक्स मेरा कंप्लीट हो गया। ओके
फिजिक्स का चैप्टर थ्री, फिजिक्स का चैप्टर थ्री है इलेक्ट्रिसिटी एंड इलेक्ट्रिसिटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो ऑलरेडी चैनल पर हमने अभी थोड़े दिनों पहले ही अपलोड किया था। उसमें हमने numericals, previous year question, sample paper के क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए थे। ओके, तो इलेक्ट्रिसिटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का फुल फ्लेज वीडियो चैनल पर अपलोडेड है। Okay, so you can search it. Yes, English grammar भी हम बहुत जल्द स्टार्ट करवाएंगे। इंग्लिश ग्रामर के जो टॉपिक्स हैं उनके वीडियो अवेलेबल हैं, लेकिन अभी हमें और प्रैक्टिस भी करनी है हर एक टॉपिक की। सो आगे हम इंग्लिश ग्रामर की भी प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। First we are focusing on science and maths.
Yes,
Thank you so much. Carbon and it compound का भी फुल एक्सप्लेनेशन का वीडियो ऑलरेडी है एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का भी हम डाल चुके हैं।
और, और यहाँ पे जो कार्बन एंड इट्स कंपाउंड है थोड़ा बड़ा चैप्टर है, तो उसके जो नोट्स हैं मैंने आपको दो टाइप के नोट्स का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। एक तो वो नोट्स हैं थोड़े बड़े नोट्स हैं जिसमें एक्टिविटीज़ का भी एक्सप्लेनेशन दिया गया है, और फिर दूसरे नोट्स हमारी स्लाइड्स वाले नोट्स हैं। तो दोनों ही नोट्स हैं, आप एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, ओके,
यस, heredity and evolution कल हम करेंगे उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अगले कल के लाइव सेशन में।
yes बिल्कुल
फूड वेब्स, जब देखो बहुत सारी फूड चेन्स आपस में कनेक्टेड होती हैं, that is food web. Simply food chains होती हैं एंड जब काफ़ी सारी फूड चेन्स कनेक्टेड हैं एक वेब सा पैटर्न बन जाता है, that is called food web.
Start करते हैं फिर।
Yes, life processes का भी फुल एक्सप्लेनेशन का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की भी हमने प्रैक्टिस कर ली है।
So let's start now.
So friends, are you all ready for practicing the next question? क्या आप सभी रेडी हैं अगले क्वेश्चन को देखने के लिए? If you all are ready then please give us a thumbs up in the live chat so that we can begin with the next question. Hello Deepanshu, Sanskriti, Satyam. मैं क्लास इलेवेंथ में हूँ, रजत क्लास टेंथ में है।
बोर्ड कब शुरू हो रहे हैं?
बोर्ड आपके फेब्रवरी फिफ्टीन से स्टार्ट हो रहे हैं।
फिफ्टीन फेब।
Yes, so most of the friends ready हैं। Okay, hello Som Sharma. Okay, so here is the eleventh question on your screen. What is ten percent law? Give an example. तो वही टेन परसेंट का ही क्वेश्चन ये आ गया। एक फ्रेंड हमसे पूछ भी रहे थे टेन परसेंट लॉ क्या होता है, तो ये उसी पर ये क्वेश्चन है that what is ten percent law and आपको एक एग्जाम्पल भी देना है। तो देखते हैं कौन से फ्रेंड्स इसका, कौन फ्रेंड्स इसका आंसर कर पाते हैं। यस, तो सबसे पहले इसका आंसर किया है D X C R seven ने। The food observed from the other organism take only ten percent, so we call it ten percent law. ये थोड़ा थोड़ा सही है, थोड़ा थोड़ा गलत है, कंप्लीट नहीं है। ओके, लेट्स सी। टेन परसेंट लॉ आपको एक्सप्लेन करना है। आंसर लिखा हुआ है लेकिन आपको अपने वर्ड्स में बताना है what do you understand by ten percent law.
यस।
यस, तमन्ना ने इसका आंसर कर दिया, 10% energy is transfer from next trophic level. Yes, देखो हर एक ट्रॉफिक लेवल में जो एनर्जी होती है उसका सिर्फ 10% ही अगले ट्रॉफिक लेवल पर पास होता है, ठीक है। बाकी की जो एनर्जी है वो लॉस हो जाती है या फिर लाइफ प्रोसेसेस में लग जाती है। So only 10% energy passes on to the next trophic level and इसी को बोला जाता है 10% लॉ। सिंपल है। So according to 10% law only 10% of energy is available at the next trophic level, ठीक है। जैसे for example if energy available at producer level is 1000 joule, मान लो कि जो प्रोड्यूसर लेवल है, ठीक है, प्रोड्यूसर जो ट्रॉफिक लेवल है उसके पास 1000 जूल की एनर्जी है, तो अब अगले ट्रॉफिक लेवल पर कितनी एनर्जी पास होगी, 1000 जूल का सिर्फ 10%, तो 1000 जूल का 10% कितना होता है, 100 जूल होता है। तो अगले ट्रॉफिक लेवल पर सिर्फ 100 जूल एनर्जी ही पास हो पाएगी, अवेलेबल होगी। सो इसी को बोला जाता है 10% लॉ। एंड ये बाकी की जो एनर्जी होती है ये लाइफ प्रोसेसेस में या हीट की फॉर्म में लॉस हो जाती है, ठीक है। So I hope you have understood it. Yes, Garima ने इसका आंसर कर दिया है। यस, सभी फ्रेंड्स इसका आंसर कर रहे हैं, that's great. तो इसका आंसर यहाँ पर सबसे पहले आपको डिफाइन करना था, then एक एग्जाम्पल देना था। तो ये आपका 10% लॉ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये हम 2 मार्क के क्वेश्चन कर रहे हैं, हम पहले 3 2 मार्क के क्वेश्चन करेंगे, then 3 mark के question, then 5 mark and then case based. So here is the next question on your screen which is question number 12।
Okay, so question number 12 है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बेसिक सा क्वेश्चन है। What is meant by environment? Environment क्या होता है? हमारे चैप्टर का नाम क्या है? OUR Environment. तो इन्वायरमेंट क्या होता है? नेम इट्स कंपोनेंट्स। आपको इन्वायरमेंट के दो इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट्स है वो भी आपको बताने हैं। सो देखो इन्वायरमेंट क्या है? हमारे आसपास जो कुछ है that is environment. जितने भी एबायोटिक यानी कि जो नॉन लिविंग कंपोनेंट्स है या फिर आपके लिविंग कंपोनेंट्स हो गए, एनिमल्स, प्लांट्स, सॉइल हो गया, जैसे सॉइल क्या है एक एबायोटिक कंपोनेंट है, एटमॉस्फेयर है जो आपके आसपास, that is an abiotic component. तो ये जो सब एबायोटिक एंड बायोटिक कंपोनेंट है इनके इंट्रैक्शन से ही बनता है हमारा environment. In the aggregate of all the external condition and their influence affecting the life. और ये जो एबायोटिक एंड बायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं इसका इफेक्ट किस पे होता है? लिविंग ऑर्गेनिज्म की लाइफ पे होता है, ठीक है। On the development of an organism in its natural habitat is environment. और इन्वायरमेंट के दो कंपोनेंट होते हैं, कौन से दो कंपोनेंट होते हैं यहाँ पे बताया भी है, biotic and abiotic. So abiotic components यानी कि नॉन लिविंग कंपोनेंट्स, ठीक है, नॉन लिविंग लिखा है, for example air, water, soil, temperature etcetera, ठीक है। बायोटिक का एग्जाम्पल आप लिख सकते हो जैसे कि प्लांट, एनिमल्स एंड ह्यूमंस, ये सबसे बेसिक एग्जाम्पल है। Plant, animal and micro organisms जैसे कि bacteria, protozoa, these all are biotic components, ठीक है। एंड ये जो बायोटिक कंपोनेंट्स हैं एंड जो एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं ये आपस में इंटरेक्ट करते हैं और इसी को हम कहते हैं इन्वायरमेंट, ठीक है। जो हमारा इन्वायरमेंट है this is an aggregate of all the external condition जिसमें हमारे बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स आ जाते हैं, ठीक है। ये इसका शॉर्ट आंसर होगा। ओके, यस, क्लियर हो गया। यहाँ पे आंसर भी लिखा है पृथ्वी ने, environment is our plants, plants and animals, biotic and abiotic, where all live और exhibits and develop on its exactly habitat. यानी कि हर एक एनिमल का, हर एक प्लांट का जो हैबिटेट होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। So that is the environment. सबका इन्वायरमेंट अलग होता है, हर एक जो बायोटिक कंपोनेंट होता है, ठीक है, उसका जो वे है इंट्रैक्शन का with the abiotic components and the biotic components, that is different for every living organism. Okay, clear हो गया। So this was a very simple question. Now let's move on to the next question. Yes, दो मार्क का क्वेश्चन है ये।
Okay, yes. Now let's move on to the next question, which is question number 13. What is the significance of food chain? Food chain की क्या सिग्निफिकेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है, ये आपको बताना है। ओके, सो सबसे पहले it is a means of transfer of food from one trophic level to another. अब जो फूड है, जो एनर्जी है, वो एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल तक कैसे ट्रांसफर होता है? Through food chain. सो ये एक मीन्स है जिसके through food and energy transfer होती है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल तक। Then it provides information about the living components of our ecosystem. हमारे इकोसिस्टम में जो लिविंग कंपोनेंट्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन हमें फूड चेन के थ्रू ही मिलती है, ठीक है, कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किस ऑर्गेनिज्म को कंज्यूम करता है, कैसे एनर्जी मिलती है, कैसे एनर्जी फ्लो करती है। So all this information we get through the food chain. Then it helps us in understanding the interactions and inter interdependence among different organisms in an ecosystem. एक इकोसिस्टम में जो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स हैं वो कैसे इंटरैक्ट करते हैं, कैसे एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट है, इसका हमें कैसे पता चलता है, इसकी अंडरस्टैंडिंग हमें फूड चेन के थ्रू ही होती है, है ना। Then it is a pathway for the flow of energy in an ecosystem. एक इकोसिस्टम में एनर्जी के फ्लो होने का जो पाथवे है that is food chain. Obviously energy कैसे फ्लो कर रही है, फूड चेन के थ्रू ही कर रही है। So that's why through these points we have proved the significance of food chain. इसीलिए फूड चेन इंपॉर्टेंट है। आपका जो भी क्वेश्चन आप हमसे लाइव चैट में पूछ सकते हैं, we will surely answer it. Yes, transfer of food from one trophic, uh, trophic level to another trophic level. तो ये इसकी इंपॉर्टेंस को दर्शाता है, फूड चेन की इंपॉर्टेंस को दर्शाता है। एंड जो फूड चेन होती है वो यूनिडायरेक्शनल होती है। Yes, it's correct. Food chain में जो एनर्जी का फ्लो होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है। यस, ओके, सो ये था हमारा थर्टींथ क्वेश्चन। तो ये हमने तीन टू मार्क के क्वेश्चन कर लिए। अब अगले जो चार क्वेश्चंस होंगे वो होंगे थ्री मार्क के क्वेश्चन। सो आप थ्री मार्क्स के अकॉर्डिंग अपना आंसर लिखोगे। So the length will be according to the marks of the question. Now let's move on to the question number 14।
Okay, yes, it's fantasy. इस टॉपिक पे हम वीडियो बनाएंगे, जल्दी बनाएंगे। अब यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Describe how ozone layer is formed. इसके बेस्ड हमने एक एमसीक्यू भी किया था, अब इसका इन डिटेल एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि ओजोन लेयर बनती कैसी है, ओजोन लेयर होती क्या है and how is it formed. तो देखो formation of the ozone layer से समझो, एक तो होता है आपका O two molecule, यानी कि जिसमें दो ऑक्सीजन के एटम्स होते हैं वो आपका O two molecule होता है। ओजोन लेयर का क्या फॉर्मूला होता है, एक ओजोन के मॉलिक्यूल का क्या फॉर्मूला होता है, O three होता है। तो एक तो है O two, एक है O three, तो आपको O two में एक और ऑक्सीजन का एटम ऐड करना होगा और इसे हम क्या कहते हैं, ऑक्सीजन का फ्री एटम। अब इसका देखते हैं कैसे बनता है, क्या केमिकल रिएक्शन है वो डिस्कस करेंगे। सो देखो फर्स्ट पॉइंट है, during the origin of the life earth some of under water micro organism were to photosynthesize. देखो हमारी फोटोसिंथेसिस का एंड प्रोडक्ट में ऑक्सीजन भी आता है, O two भी आता है। सो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है, O two होता है, वॉज रिलीज्ड। तो सबसे पहले okay, thank you so much Victor for the forty rupees super chat, okay thank you so much. हो गया क्लियर। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख रहे हैं कि O2 gas कैसे रिलीज होती है, यानी कि जो ऑक्सीजन के जिसमें दो एटम्स होते हैं वो कैसे रिलीज होती है, और फिर हम देखेंगे कि जो ऑक्सीजन का एक फ्री एटम है वो कैसे बनता है। और जब ये दोनों मिल जाते हैं O2 plus O, तो यहाँ पे दो ऑक्सीजन के प्लस एक और oxygen, this forms O three, और O three क्या है आपका ओजोन का मॉलिक्यूल है। This oxygen is release to the stratosphere where it began to react with the ultraviolet radiation from the sun to form free oxygen. अभी फ्री ऑक्सीजन, एक सिंगल ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल कैसे बनता है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो ऑक्सीजन है वो हमेशा दो एटम्स कंबाइंड रहते हैं, यानी कि O2 की फॉर्म में दिखता है हमें ऑक्सीजन। लेकिन सिंगल कैसे बनेगा ऑक्सीजन का, जब आप उसका एक तरह से कह सकते हो O2 है, उसमें से जब अल्ट्रावायलेट रेडिएशन पास होंगी तो वो ब्रेक हो जाएगा दो ऑक्सीजन के एटम्स में। जैसे आप देख सकते हो O2 से जब हमने अल्ट्रावायलेट रेडिएशन पास करवाई तो वो दो ऑक्सीजन के एटम्स में डिवाइड हो गया। अब, अब ये जो सिंगल ऑक्सीजन का एटम है, जब ये O2 के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या फॉर्म होगा, O3 form होगा, और ये O3 क्या है आपका, ओजोन है। तो ऐसे आपकी ओजोन लेयर फॉर्म होती है जब एक सिंगल, एक ऑक्सीजन के फ्री एटम का रिएक्शन किसके साथ होता है, O2 के साथ होता है, that forms an molecule of an ozone, ठीक है। एंड लास्ट आप पॉइंट पढ़ो, फ्री ऑक्सीजन, फ्री ऑक्सीजन यानी कि single molecule, single atom of oxygen, ठीक है, with the molecular oxygen O2, क्योंकि O2 क्या है, मॉलिक्यूल है, और सिंगल अगर ऑक्सीजन होगा that will be an atom, ठीक है, combines to form O3, और O3 है आपका ओजोन। क्लियर हो गया रिएक्शन। सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है, सबसे पहले आपको ये देखना है कि भाई O2 है, O2 कैसे बनती है, O2 बनती है जब फोटोसिंथेसिस होता है, उसका एंड प्रोडक्ट होता है O2। अब O2 बन गया, अब हमें क्या बनाना है, अब हमें एक सिंगल एटम चाहिए ऑक्सीजन का, क्योंकि हमें तो ओजोन बनाना है ना, O3 बनाना है। तो अब एक सिंगल ऑक्सीजन का एटम कैसे बनेगा, जब उसमें से आप O2 के मॉलिक्यूल में से यूवी रेडिएशंस को पास करवाओगे तो दो ऑक्सीजन के एटम आपको मिल जाएंगे, और फिर इनको कंबाइन कर दो O2 को और O को, you will get O3 which is ozone. Clear हो गया, सिंपल सा क्वेश्चन था। एंड ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया क्या रिएक्शन होता है, how is the ozone layer formed, and ये आपका सब यहाँ पे थ्योरी भी लिखी हुई है, and this is the reaction, दोनों ही आपको मेंशन करना है। ओके, ओके, देखो हम तो अभी इंग्लिश मीडियम को ही पढ़ाते हैं क्योंकि हमने खुद इंग्लिश मीडियम में पढ़ा है, so we can explain you the English जो आपके चैप्टर्स हैं, इंग्लिश मीडियम में जो चैप्टर्स है, we can explain you in that language only. Okay, we belong to Karnal Haryana. Clear हो गया क्वेश्चन? इस क्वेश्चन में कोई डाउट है तो चैट में बता दो, I will clear. Okay, PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जैसे ही लाइव सेशन एंड होगा I will give the link in the description. Science मेरी कंप्लीट हो चुकी है पूरी। Okay.
Okay, so now friends, let's move on to the next question. Next question is question number 15. Energy transfers is said to be unidirectional, whereas biochemical transfer is said to be cyclic. Why? तो हम जानते हैं कि एक फूड चेन में जो एनर्जी का ट्रांसफर होता है, एनर्जी का जो फ्लो होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, लेकिन बायोकेमिकल का या फिर आप कह सकते हो जो न्यूट्रिएंट्स का जो ट्रांसफर है वो साइक्लिक होता है। वाई? इसका रीजन आपको बताना है। ओके, सो देखो एनर्जी जो फ्लो करती है वो यूनिडायरेक्शनल होती है because as it transfers from one trophic level to next trophic level it reduces only ten percent, uh, it reduces only ten percent is available at successive level from previous level. हम जानते हैं कि एक ट्रॉफिक लेवल की जो एनर्जी है उसका सिर्फ दस परसेंट ही अगले ट्रॉफिक लेवल तक फ्लो होता है, तो इसीलिए एनर्जी का जो फ्लो है वो तो एक ही डायरेक्शन में हो रहा है, ट्रॉफिक लेवल से हायर ट्रॉफिक लेवल तक बढ़ते जा रहा है, ठीक है, एनर्जी का फ्लो। तो ये यूनिडायरेक्शनल है, एक ही डायरेक्शन में फ्लो हो रही है एनर्जी। लेकिन अगर हम बात करें न्यूट्रिएंट की, न्यूट्रिएंट फ्लो की अगर हम बात करें तो वो साइक्लिक होता है। क्यों? बिकॉज देखो जब मान लो टर्शरी जो सबसे हाईएस्ट हमारा ट्रॉफिक लेवल है वहाँ तक जो एनर्जी पहुँचती है, तो जो टर्शरी कंज्यूमर्स के बाद भी क्या आते हैं, डिकम्पोजर्स आते हैं, वो क्या करते हैं, उनको जो, जो कम्प्लेक्स मटीरियल होता है उसको ब्रेक डाउन करके सिंपल कर देते हैं, एंड देन जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो दोबारा सॉइल में मिल जाते हैं, एंड देन प्लांट्स उन सॉइल में मिले हुए, न्यूट्रिएंट्स का, मिनरल्स का यूज़ करते हैं for making their own food. तो ऐसे ये साइकिल चलती है, न्यूट्रिएंट का जो फ्लो है वो साइक्लिक है एंड एनर्जी का जो फ्लो है वो क्या है, यूनिडायरेक्शनल है, ठीक है। Yes, so nutrient flow is cyclic because nutrients return back into nutrient pool, pool from the dead bodies of plants and animals. जब plants and animals, uh, जो उनकी dead bodies होती है तो वो decay हो जाते हैं एंड वो जो decay matter में जो nutrients होते हैं वो दोबारा soil में मिल जाते हैं एंड उनको, uh, decompose करता कौन है, decomposers करते हैं। तो फिर जो nutrients होते हैं वो दोबारा soil में मिल जाते हैं and then those nutrients are taken by the plant, are utilized by the plant to make their food, ठीक है। And, uh, by the decomposition of microorganisms from nutrient pool, pool they are utilized again by plants, ठीक है। तो इसलिए न्यूट्रिएंट्स का जो फ्लो है वो साइक्लिक है, लेकिन एनर्जी का जो फ्लो है वो यूनिडायरेक्शनल है। Okay, I hope it's clear to you. Okay, Okay, so ये इसका आंसर है। This is the 3 marker question, तो उस हिसाब से आप अपना आंसर लिखोगे। Okay, now let's move on to the next question which is question number 16।
Okay, so question number friends 16 discuss करते हैं। Here is the question number 16 on your screen. Question है what is the role of decomposer in the ecosystem. हमारा जो इकोसिस्टम है उसमें डीकम्पोजर्स का क्या काम होता है। देखो हम जानते हैं कि जो हमारा बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है उसे डीकम्पोज, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट क्या होता है, जिसे डीकम्पोज, जिसे डिसइंटीग्रेट किया जा सकता है। अब इन्हें डिसइंटीग्रेट, इन्हें डीकम्पोज करने का काम कौन करता है, डीकम्पोजर्स करते हैं। डीकम्पोजर्स का एग्जाम्पल जैसे कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, bacteria, fungi, these all are decomposers. और जैसे कि आप एग्जांपल ले लो like earthworms, these all are decomposers. ये जो हमारा बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है उन्हें सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देते हैं। सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंस जैसे कि हो गया आपका मीथेन, वाटर, ये जो सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंस है इसमें वो उसे कन्वर्ट कर देते हैं। और ये जो सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है ये आपकी सॉइल में मिलके फिर जो आपके प्लांट्स होते हैं उनके लिए ये यूजफुल होता है, ठीक है। तो इनका काम क्या होता है बेसिकली डीकम्पोजर्स का, डीकम्पोज करना बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को। So they de-, they decompose biodegradable substance into useful substance. Useful substance यानी कि जो सिंपल ऑर्गेनिक मटीरियल है जैसे कि methane, CO2, water, these all are simple organic material. They release nutrients into the soil, soil में से रिलीज कर देते हैं जो डीकम्पोजर्स होते हैं, by decomposing the dead and decaying matter, thus making the soil fertile. देखो जैसे कि हमारा कोई डेड एनिमल है, उस डेड एनिमल के ऊपर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, फंजाई होते हैं, वो एक्ट करते हैं और उसे फिर उसमें से जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसे खींच लेते हैं और उसे सॉइल में डाल देते हैं। अब सॉइल में क्या है, सॉइल को ज़रूरत है इन इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स की, और फिर इन न्यूट्रिएंट्स का यूज़ कौन करता है, प्लांट्स करते हैं, ठीक है। So they maintain the nutrient pool by returning back the nutrients in the pool. तो देखो जो प्लांट था उसने न्यूट्रिएंट्स का यूज़ किया, उस प्लांट को किसी मतलब एनिमल ने खाया, ह्यूमन ने उसे कंज्यूम किया, फिर जब वो एनिमल मर जाता है तो फिर उस पर जो डीकम्पोजर्स हैं वो एक्ट करते हैं, फिर वापस जो सारे न्यूट्रिएंट्स थे वो सॉइल में ही वापस मिल जाते हैं। तो ये पूरी ऐसे साइकिल चलती है और न्यूट्रिएंट पूल में वापस सारे न्यूट्रिएंट्स आ जाते हैं। क्लियर हो गया, मैंने आपको पूरा क्लियर कर दिया क्या पूरा कंसेप्ट होता है डीकम्पोजिशन का, ठीक है। जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसे कैसे डीकम्पोज किया जाता है, डीकम्पोजर्स का उसमें क्या रोल होता है। Okay okay study with K G F, हम समझ गए आपकी क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि आपने हिंदी में 8 तक पढ़ी थी, सो अभी आप चाहते हो कि हम आपको हिंदी में पढ़ाएँ, लेकिन हमने इंग्लिश मीडियम में पढ़ा है, सो हम आपको कैसे एक्सप्लेन कर पाएंगे। ओके क्लियर हो गया ये? यस, मेरा साइंस का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो गया है। अगर अभी आपको इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट है आप चैट में बता सकते हैं। Okay yes, so friends now let's move on to the next question.
So here is the next question on your screen, question number 18. We often observe domestic waste decomposing, uh, decomposing in the bylanes of re-, uh, residential colonies. Suggest ways to make the residents realize. Okay, this is the question number 17. Question number 17 is, what is biological magnification? Will the levels of this magnification be different at different levels of the economic, uh, ecosystem? Okay, तो हमें बताना है कि बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन क्या होता है एंड क्या जो बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन है वो डिफरेंट होगा इकोसिस्टम के अलग-अलग लेवल्स पर, तो ये हमें बताना है। Okay. Okay, so the phenomenon of progressive increase in the concentration of certain harmful non-biodegradable chemicals such as DDT at different levels of food chain is called biological magnification. Already हम discuss कर भी चुके हैं कि biological magnification क्या होता है, जो, uh, concentration है non-biodegradable waste का, जैसे कि harmful chemicals होते हैं for example DDT, तो इनका concentration जब, uh, होता है food chains में different different trophic levels में, इसी को बोला जाता है biological magnification. अब biological जो magnification, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन जैसे जैसे हम ट्रॉफिक लेवल्स में आगे बढ़ते जाते हैं तो जो बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन है वो भी इंक्रीज होता है। कैसे? देखो, the concentration of harmful chemicals will be different at different trophic levels. It will be lowest in the first trophic level and highest in the last trophic level of the food chain. अभी हमने आपको फिश वाले एग्जाम्पल से समझाया था कि कैसे जब हम ट्रॉफिक लेवल में आगे बढ़ते जाएंगे तो बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन जो कंसंट्रेशन है केमिकल्स की, हार्मफुल केमिकल्स की, वो भी बढ़ती जाएगी। सो डिफरेंट होता है हर एक ट्रॉफिक लेवल में, अ, अ, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन की कंसंट्रेशन, जो हार्मफुल केमिकल्स हैं उनकी कंसंट्रेशन डिफरेंट होती है ट्रॉफिक लेवल्स में। ओके, तो सबसे पहले आपने बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन को डिफाइन करना है एंड then बताना है कि हर एक ट्रॉफिक लेवल में वो डिफरेंट होता है। Okay, so that's why this is the answer of your 3 marker question. Now let's move on to the next question which is question number 18.
Okay, so friends question number 60 जो 18 है that is a long answer question. So एक लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये रियल लाइफ से भी बहुत ज़्यादा रिलेटेड है, तो इसे आंसर करते हैं, देखते हैं कैसे आंसर करेंगे इसका हम। क्वेश्चन है, we often observe domestic waste decomposing in the bylanes of residential colonies. हम देखते हैं कि कॉलोनीज में क्या करते हैं, जो वेस्ट होता है उसे, जो कूड़ा होता है बेसिकली, उसे हम क्या करते हैं, फेंक देते हैं, उसे डीकम्पोज नहीं किया जाता है। एंड क्या होता है फिर जो हमारा वेस्ट होता है वो एक जगह कलेक्ट होता जाता है एंड जिस वजह से लैंड पोल्यूशन होता है और जो एनिमल्स उसे कंज्यूम करते हैं उनकी बॉडी पे बहुत हार्मफुल इफेक्ट होता है उसका। Suggest ways to make the resident realise that the improper disposal of their waste is harmful to the environment. तो बहुत ही रियल लाइफ से रिलेटेड है कि अगर आप इसका अच्छे से डिस्पोजल नहीं करोगे वेस्ट का तो उसका क्या-क्या हार्मफुल इफेक्ट, इफेक्ट्स होने वाले हैं और उससे हम कैसे बच सकते हैं, ये हमें बताना है। So some of the ways to make people realise, तो ये हमें क्या-क्या वेज हो सकती हैं। फर्स्ट है conducting seminars about the negative effects of the waste और इन्वायरमेंट की आप लोगों को बताओ कि इन्हें ये जो वेस्ट है इसे हमें डिकम्पोज क्यों करना चाहिए और डिकम्पोज कैसे करना चाहिए, ठीक है। जैसे कि वेट वेस्ट होता है, एक ड्राई वेस्ट होता है, कैसे हमें उसे अलग-अलग सेक्शन में उसे डिवाइड करते हैं ताकि उन्हें डिकम्पोज करना, उन्हें ट्रीट करना ईजी हो जाए, ठीक है। Usage of pamphlets and poster for providing information, यानी कि हमें क्या करना है, जागरूकता फैलानी कि भाई ये जो, जो हमारा वेस्ट मटेरियल होता है, जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है, उसे डिकम्पोज करना बहुत ज़रूरी होता है। Forming an eco club in the society for spreading awareness about the ill effects of waste on the surrounding, यानी कि बदबू आती है, बहुत सारे इसके इल इफेक्ट्स होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म की लाइफ पर इसका इंपैक्ट होता है। अब, अब देखो इम्प्रॉपर इसके क्या क्या वेस्ट हो सकते हैं और वेस्ट बताया इसका। Improper disposal of waste will release harmful gases in the environment that makes it unclean and unhygienic for the living organism. Gases जैसे कि N O two, S O two, ये बहुत हार्मफुल गैसेस होती हैं जो कि इसमें से रिलीज होती हैं। तो अगर हम इसे डीकम्पोज कर देंगे, डीकम्पोज करने के अलग अलग तरीके होते हैं, जैसे एक तो नेचुरल डीकम्पोजिशन होता है या फिर आप इंडस्ट्री में जाके उसे डीकम्पोज कर सकते हो। सो ये सब वेस्ट होते हैं जिनका हमें यूज़ करना चाहिए एंड अगर डीकम्पोज नहीं करेंगे तो ये इसके इल इफेक्ट्स होने वाले हैं। The waste will flow to the water bodies. अब ये वेस्ट जब वाटर बॉडीज में जाएगा तो वाटर को पोल्यूट करेगा, वाटर को पोल्यूट करेगा तो जो एक्वेटिक लाइफ है उस पर इसका इफेक्ट पड़ने वाला है। Along with the rain water and become a threat to the aquatic life and can pollute the water bodies. Then next point है, it provide space for breeding of the mosquitoes which result in spread of malaria, filariasis, dengue etcetera. So ऐसी जो डिजीजें हैं, खतरनाक बीमारियां हैं, ये भी फैल सकती हैं because of not proper disposal of the waste. Then last point है hazardous chemical from the waste. अब यहाँ पे इंडस्ट्री की आप बात कर सकते हो कि इंडस्ट्री क्या करते हैं, वो हार्मफुल केमिकल्स को बिना ट्रीट किए वाटर बॉडीज में रिलीज कर देते हैं। तो बहुत ही रियल लाइफ बेस्ड क्वेश्चन है, इसका आप आंसर खुद बना सकते हो। Then through their roots this will affect the health of the other animal and humans which can have a negative impact on the environment. तो इससे हमें पता चलता है कि जो वेस्ट है वो अगर हमारे इन्वायरमेंट के लिए कितना हार्मफुल होता है और अगर हम वेस्ट को अच्छे से डिस्पोज नहीं करेंगे तो इसके कितने इल इफेक्ट्स हो सकते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। So this was the answer, this was the long question answer and ये एक इंपॉर्टेंट PYQ भी है, फॉरेन 2014 में एंड 2013 दिल्ली एग्जाम में ये पूछा भी जा चुका है। ओके, सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लियर हो गया। यस, सो दो हम 5 मार्क का क्वेश्चन करेंगे, ये आपका फर्स्ट 5 मार्क का क्वेश्चन है। अब इसके बाद एक और 5 मार्क का क्वेश्चन करेंगे, देन हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा एक case based question from this chapter. Okay, now let's move on to the next question.
Okay, so friends, here is the question number 19 on your screen. What is meant by food chain? Food chain क्या होती है? The number of trophic levels in a food chain is limited. Give reason to justify this statement. And एक food chain में जो trophic level का, अ, जो trophic level का number होता है वो हमेशा limited होता है। इस, ये ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे हमें reason देना है। इसका क्या reason है? That we have to give.
Yes, तो इसका आंसर है the sequence of living organisms in a community in which one organisms consumes और feeds upon another organism to transfer food energy is called a food chain. तो फूड चेन क्या है? ये एक सीक्वेंस है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को कंज्यूम करता है, उसे खाता है, उस पर फीड करता है अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट को मीट करने के लिए, ठीक है। एंड फूड चेन में क्या होता है? फूड चेन में अलग-अलग स्टेप्स होते हैं जिनमें जो एनर्जी है वो फ्लो करती है in different different trophic level, and वो जो वेरियस स्टेप्स होते हैं, ठीक है, फूड चेन में, उन्हीं को बोला जाता है trophic levels. Okay, so the various steps in a food chain at which the transfer of food और energy takes place are called trophic levels. In fact, in a food chain, each step representing an organism forms a trophic level. अब हम जानते हैं कि फूड चेन में जो ट्रॉफिक लेवल का जो नंबर होता है वो लिमिटेड है। इसके पीछे रीजन क्या है? बिकॉज देखो हम जानते हैं ten percent law, ten percent law is the reason behind it, because हम जानते हैं कि हर एक ट्रॉफिक लेवल में जो एनर्जी है उसकी सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी ही अगले ट्रॉफिक लेवल में फ्लो करेगी। तो ten, ten percent energy flow करेगी। अब टेन परसेंट एनर्जी ही फ्लो कर रही है, मतलब एनर्जी कम होती जा रही है अगले ट्रॉफिक लेवल में। तो एक पॉइंट ऐसा भी आएगा जब एनर्जी सफिशिएंट नहीं होगी अगले ट्रॉफिक लेवल के लिए, तो इसलिए फिर ट्रॉफिक लेवल लिमिटेड होते हैं जितनी एनर्जी अवेलेबल है। Okay, so the answer for this will be the number of trophic levels in a food chain are limited because at each trophic level only ten percent of energy is utilized for the maintenance of organism which occur at that trophic level, and the remaining large portion of uh, uh, energy is lost as heat. सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी ही अगले ट्रॉफिक लेवल के लिए अवेलेबल होती है एंड जो बाकी की एनर्जी है वो क्या होती है, वो लॉस हो जाती है as heat. As a result organisms at each trophic level pass on lesser energy to the next trophic level. तो कम एनर्जी जा रही है हर एक ट्रॉफिक लेवल पर। Then, then they receive. The longer the food chain, the lesser is the energy available or to the final member of the food chain. Food chains generally consist of three or four trophic levels because beyond that the energy available to the next organism will be too small and insufficient to sustain the life of that organism. अब अगले ट्रॉफिक लेवल में जो एनर्जी है वो कम होती जा रही है, तो एक पॉइंट ऐसा भी आएगा कि जो एनर्जी है वो सफिशिएंट नहीं होगी अगले ट्रॉफिक लेवल के ऑर्गेनिजम्स के सर्वाइवल के लिए। इसीलिए सिर्फ तीन चार ही ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं एक फूड चेन में। Okay, so this is the reason behind it. Okay, so this was your nineteenth question. तो ये हमारा फाइव मार्कर क्वेश्चन था, हमने दो फाइव मार्क लॉन्ग क्वेश्चन कर लिए। अब हम लास्ट ट्वेंटियथ क्वेश्चन करेंगे which is your case based question.
Yes,
So let's move on to the twentieth question.
So देखते हैं हमारा केस बेस्ड क्वेश्चन क्या है। So here is the case based question, read करते हैं इसे। Some harmful non biodegradable chemicals that is pesticides का एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है डीडीटी। एक बहुत ही मतलब कह सकते हो हार्मफुल केमिकल है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म की लाइफ पर इसका बहुत नेगेटिव इंपैक्ट होता है बेसिकली। देन एंड हैवी, देखो क्या लिखा है, and heavy metals Example mercury, arsenic, cadmium, ये सब क्या है, ये सब हार्मफुल मेटल्स हो गए। और जैसे हार्मफुल केमिकल्स का एग्जाम्पल हो गया डीडीटी। ओके, अब आगे रीड करते हैं। Enter the bodies of the organism through the food chain and go on concentrating at each trophic level. और इसका जो कंसंट्रेशन है, जैसे जैसे आप ट्रॉफिक लेवल पे इंक्रीज होता जाएगा, जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल ऊपर जाता जाएगा, जो इसका कंसंट्रेशन है केमिकल्स का, मेटल्स का, ये इंक्रीज होता जाएगा। ठीक है, अभी हम देखते हैं first question, refer to the given food chain. Food chain को देखो सबसे पहले, फोटोप्लैंक्टन, ये क्या होता है, ये एक मतलब आप कह सकते हो बहुत ही माइक्रो एक एक्वेटिक एनिमल होता है जो कि वाटर बॉडीज में पाया जाता है, बहुत छोटा होता है। उसके बाद जू प्लैंक्टन, ये इससे बड़ा होता है। Then small fish, zooplankton से बड़ी होती है स्मॉल फिश, स्मॉल फिश से बड़ी होती है लार्ज फिश, लार्ज फिश से बड़ा होता है फिश ईटिंग बर्ड्स। ऑब्वियसली जो बर्ड्स हैं वो लार्ज फिश से भी साइज में बड़े होते हैं। तो ये क्या है, ट्रॉफिक लेवल इंक्रीज होता जा रहा है, यानी कि जो केमिकल का कंसंट्रेशन है वो भी इंक्रीज होता जाएगा ऐसे फूड चेन में। अब देखते हैं, जैसे केमिकल है यहाँ पे DDT, if the concentration of DDT in small fish is estimated to be 0.5 ppm, ppm यानी कि पार्ट्स पर मिलियन, तो एक टाइप से आप कह सकते हो मापने की यूनिट है, बहुत छोटी यूनिट होती है। अब स्मॉल फिश में इतना केमिकल है, कितना केमिकल है, 0.5 ppm है। तो अब क्वेश्चन में पूछा है कि जू प्लैंक्टन में और लार्ज फिश में कितना कंसंट्रेशन होगा। अब आप ये देखो कि भाई जू प्लैंक्टन तो स्मॉल फिश से पहले, पहले आता है, यानी कि इसमें जो केमिकल का कंसंट्रेशन होगा वो कम होगा as compare to the small fish. अब जो लार्ज फिश है, लार्ज फिश में क्या होगा, ज्यादा होगा as compare to the small fish, है ना। हम जानते हैं जो केमिकल कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज होता जाता है जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल में आप ऊपर जाते जाओगे। ओके, यानी कि अब कम क्या है, ये 0.5 है, 0.5 से कम क्या होगा, 0.04 होगा। अब लार्ज फिश का क्या होगा, 0.5 से ज्यादा होगा, तो ज्यादा यानी कि it will be 2 ppm। तो इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए। दिव्यांशी ने आंसर भी कर दिया चैट में, 0.04 ppm। ये किसका है, ये जू प्लैंक्टन का है। 2 ppm किसका है, लार्ज फिश का है। क्लियर हो गया। तो यही आपको पता होना चाहिए कि भाई केमिकल हो चाहे वो कोई मेटल हो, उसका कंसंट्रेशन इंक्रीज होता जाता है जैसे जैसे हम ट्रॉफिक लेवल में ऊपर बढ़ते जाते हैं। So this was the first part. अब सेकंड पार्ट देखते हैं, refer to the given table. इसका आंसर करो फ्रेंड्स। ये आपको टेबल दी है, पांच ऑर्गेनिज्म है A B C D E, और कैडमियम क्या है, कैडमियम एक आप कह सकते हो हार्मफुल मेटल है। ओके, हमने ऊपर पढ़ा भी केस में, और ये इसका कंसंट्रेशन आपको दिया हुआ है। अभी आपको फूड चेन बनानी है और हम जानते हैं फूड चेन में जो कंसंट्रेशन होता है वो इंक्रीज होता जाता है, तो उसी बेसिस पे आपको फूड चेन बनानी है। ये आपके ऑप्शन हैं। ओके, लेट्स सी कौन आंसर करेगा सबसे पहले। इसे पूरा देख लो टेबल को अच्छे से। दिव्यांशी ने आंसर कर दिया, बहुत बढ़िया दिव्यांशी। आंसर है इसका C E, C option which is. सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले जैसे यहाँ पे हमने देखा फाइटोप्लैंक्टन, इसके पास क्या होगा, सबसे कम कंसंट्रेशन होगा, फिर जू प्लैंक्टन पे इससे ज्यादा होगा, देन स्मॉल फिश पे इससे ज्यादा, ऐसे आप इंक्रीज होगा। अब यहाँ पे देखो सबसे कम कहाँ है, सबसे कम है zero point zero zero three parts per million ppm, ठीक है। तो ये क्या है, सबसे कम है, तो सबसे पहले क्या आएगा, सी आएगा हमारे फूड चेन में। उसके बाद देखो उसके कम क्या है, 0.04 है, यानी कि ई जो हमारा ऑर्गेनिज्म है, तो सी ई। अब उसके बाद क्या आएगा, 0.5 विच इज ए, उसके बाद आएगा डी क्योंकि 2 ppm है, और सबसे ज्यादा क्या है, B organism which is 25 ppm। तो ये क्या हो गया, सी E, A, D, B. तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो गया। क्लियर हो गया? Yes. So this is the correct answer. यहाँ पे हमने देखा कि चाहे मेटल हो चाहे वो केमिकल हो, उसका, उसका जो कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज होता जाता है एक फूड चेन में। So now let's move on.
Happy Diwali to everyone and same to you. Thank you so much. So friends, now let's move on to the next part of this case based question. तो टोटल इस क्वेश्चन के चार पार्ट्स हैं, दो पार्ट्स हमने कर लिए। Now here is the third part of this question. A group of scientists analyzed samples of five different animals from a river of possible accumulation of DDT in their body due to biomagnification. The result obtained is shown in the given graph. The correct order of the food chain operating in a river is. तो देखो यहाँ पर बताया है कि एक ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट ने क्या किया, एनिमल्स के डिफरेंट सैंपल्स को एनालाइज किया एंड उन्होंने देखा कि, अ, उनकी बॉडी में कितना डीडीटी, डीडीटी क्या है, ये केमिकल है, हार्मफुल केमिकल है जो उनकी बॉडी में एक्यूमुलेट हो रखा है, और जो, अ, अ, due to the biomagnification and जो कंसंट्रेशन उन्हें देखने को मिली केमिकल की इन देयर बॉडी, उनको उन्होंने ग्राफ में ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया। तो ये चार फिशेज हैं, Q, P, R and S, ठीक है। इन चारों फिशेज में केमिकल का ये लेवल था, ये एक्यूमुलेशन था। तो अब इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर हमें फूड चेन का सही ऑर्डर बताना है जो कि उस रिवर में होगी।
नहीं, इसका answer option number B है इसका आंसर।
B, यस, इसका आंसर, इसका करेक्ट आंसर होगा option number B which is S then Q then R then P.
यहाँ पे दिव्यांशी सी करिए, एक्सप्लेन कर दो एक बार।
देखो हम जानते हैं कि हमेशा एक फूड चेन में जो पहला ट्रॉफिक लेवल होता है ना, उसमें जो, अ, कंसंट्रेशन होता है केमिकल्स का वो सबसे कम होता है। तो यहाँ पर आप खुद देखो कि इनमें से कौन सी फिश में केमिकल का जो कंसंट्रेशन है वो सबसे कम है, it is S.
बिल्कुल
तो एस सबसे पहले आएगा, ठीक है।
एस।
फिर उससे ज़्यादा किसमें, उससे ज़्यादा है क्यू में, ठीक है। जैसे जैसे हम ट्रॉफिक लेवल में आगे बढ़ते जाएँगे तो जो हार्मफुल केमिकल्स का जो एक्यूमुलेशन है वो बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो हमें, अ, इंक्रीजिंग ऑर्डर में इसको अरेंज करना है। तो सबसे पहले एस then Q, अ, सबसे पहले S then Q then R and then P. So option number B इसका सही आंसर होगा S Q then R and then P. I hope it's clear to you.
Okay, so हाँ, थोड़ा जो शाइन कर रहा है इस वजह से आपको डायग्राम नहीं दिखा होगा, लेकिन यहाँ पे सबसे कम आपको ग्राफ में दिखेगा एस है, उसके ऊपर क्यू है, देन उसके बाद आर है, देन पी है। तो ऐसे कंसंट्रेशन जो डीडीटी एक केमिकल है, हार्मफुल केमिकल है, वो इंक्रीज होता जाएगा। सिंपल सा है, ये आपकी फूड चेन बन गई। ओके, फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं अब इसका।
Okay, so fourth part देखते हैं। Fourth part is higher amount of DDT disturb calcium metabolism of birds. This results in. तो देखो जितना ज़्यादा डीडीटी, ये केमिकल है, तो जितना ज़्यादा डीडीटी होगा, जितना ज़्यादा अमाउंट होगा उसका बर्ड्स में, तो इनसे क्या होता है, उनका जो कैल्शियम मेटाबॉलिज्म है वो डिस्टर्ब होता है। तो इस पर इसका क्या रिजल्ट होगा बर्ड्स पर, ये हमें बताना है। So thickening of their egg shells, premature breaking of eggs, death of their embryos, या फिर बोथ बी एंड सी। इसका क्या फर्क पड़ेगा बर्ड्स पर, हमें ये बताना है।
यस माही
यस, मस्त माही ने इसका सबसे पहले आंसर कर दिया।
मस्त शॉर्ट्स ने
मस्त शॉर्ट्स ने आंसर किया है। ऑप्शन नंबर डी दिव्यांशी ने आंसर कर दिया है। Yes option number D is the correct answer both B and C देखो, जो अगर बर्ड्स की बॉडी में डीडीटी का ज़्यादा अमाउंट होगा तो इससे उनका कैल्शियम मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब होता है एंड क्या बुरा असर पड़ेगा बर्ड्स पर? जो उनके एग्स हैं, वो प्री मैच्योर मतलब टाइम से पहले ही वो ब्रेक हो जाएँगे एंड उनके जो एम्ब्रॉयज हैं, उनकी भी डेथ हो सकती है। So these both are the result of the higher amount of DDT in birds. तो इसीलिए इसका आंसर होगा option number D both B and C. I hope it's clear to you.
Yes तो यहाँ से हमारा जो चैप्टर फिनिश हो चुका है।
Yes, we have practiced all the 20 most important questions of your chapter Our Environment. तो हमने 20 most important questions को डिस्कस किया। I hope कि आपको इस लाइव सेशन में मज़ा आया होगा, आपका ये पूरा चैप्टर अच्छे से रिवाइज हो गया होगा because हमने हर एक टॉपिक में से क्वेश्चन को सिलेक्ट किया। ओके, कल हम करेंगे साइंस का जो चैप्टर नंबर नाइन है हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन, उसके ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
बिल्कुल।
तो शाम को सात बजे हम हमेशा लाइव सेशन करते हैं and tomorrow we are going to do the twenty most important questions of heredity and evolution.
heredity
Science हमारी फिर खत्म हो जाएगी, फिर हम मैथ्स स्टार्ट करेंगे एंड अगर आप सभी की डिमांड आएगी तो फिर हम मैथ्स के साथ साथ एसएसटी भी कर लेंगे because काफ़ी फ्रेंड्स कह रहे हैं कि एसएसटी के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए। So we will begin SST also with maths. Okay, thank you so much. Happy Diwali to everyone. Uh, thank you so much. Good evening. Thank you so much Riya. Yes.
Okay.
Okay so friends that's all for this live session. हम कल दोबारा मिलेंगे शाम को सात बजे for practicing the important questions of heredity and evolution. That's all for this live session. Thank you so much. Bye friends.